नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों की आई मौज, डीए और फिटमेंट फैक्टर में होगी चमत्कार बढ़ोतरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि कर्मचारियों को जो अगली जुलाई वाली डीए बढ़ोतरी है वो कितनी होगी और फिटमेंट फैक्टर पर खुशखबरी कब मिलेगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन धारकों के लिए मोदी सरकार खजाने का पिटारा खोलने वाली है, जिसकी चर्चा तेजी से चल रही है। सरकार जल्द ही अब डीए में बढ़ोतरी करने का ऐलान कर सकती है, जिसके बाद बेसिक सैलरी में रिकॉर्ड तोड़ बढ़ोतरी होने की संभावना मानी जा रही है। सरकार जल्द ही अब डीए में करीब चार प्रतिशत का इजाफा कर सकती है। दोस्तों, इतना ही नहीं, चर्चा तो फिटमेंट फैक्टर में इजाफे की भी बड़ी जोरदार है। अगर ऐसा होता है तो बहुत जल्द केंद्रीय कर्मचारियों को एक साथ दो सौगात मिलने जा रही हैं। मोदी सरकार ने आधिकारिक तौर पर अभी ऐलान नहीं किया, लेकिन मीडिया रिपोर्ट की खबरों के अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि कर्मचारियों को जल्द ही फिटमेंट फैक्टर की खुशखबरी मिलेगी। केंद्रीय सरकार कर्मचारी और पेंशन धारकों के महंगाई भत्ते में करीब चार प्रतिशत का इजाफा हो सकता है, जिसकी चर्चा बड़ी तेजी से चल रही है। इसके बाद डीए बढ़कर सीधे छियालीस प्रतिशत हो जाएगा, जिससे बेसिक सैलरी में तकड़ी बढ़ोतरी होने की संभावना है। वैसे अब फिलहाल कर्मचारियों को बयालीस प्रतिशत डीए मिल रहा है। सातवें वेतन आयोग के मुताबिक सरकार केंद्रीय कर्मचारी का डीए सालाना दो बार बढ़ाती है, जिसके दरें जनवरी और जुलाई से लागू मानी जा रही है। अब जो डीए बढ़ाया जाएगा उसकी दरें जुलाई 2023 से लागू होना तय माना जाता है। इससे पहले मार्च में चार प्रतिशत डीए में इजाफा किया गया, जिससे डीए में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई और चार प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ डीए सीधा अड़तीस प्रतिशत से बयालीस प्रतिशत पर पहुंच गया। दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार फिटमेंट फैक्टर पर बड़ी अपडेट दे रही है, जिससे कर्मचारियों की मौज आनी तय है। सरकार फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ कर सकती है, जिसके बाद बेसिक सैलरी में रिकॉर्ड तोड़ उछाल देखने को मिलेगा। कर्मचारी की सैलरी अठारह हज़ार रुपये से सीधे बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। इस हिसाब से बेसिक सैलरी में करीब आठ हज़ार रुपये का इजाफा होना तय है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।